नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि emitus 4 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, emitus 4 tablet को कैसे लेना चाहिए और emitus 4 tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि emitus 4 tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। emitus 4 एक ब्रांड नेम है। emitus 4 tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ऑनडेंसेट्रॉन चार एम जी होता है। emitus 4 tablet का उपयोग उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना और जी मिचलाना आदि समस्याओं को ठीक करने व रोकने के लिए emitus 4 tablet का उपयोग किया जाता है। किसी सर्जरी से पहले या सर्जरी के बाद भी डॉक्टर उल्टी को आने से रोकने के लिए भी emitus 4 tablet को लेने की सलाह दे सकता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में emitus 4 tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में emitus 4 tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान होना और कब्ज होने की समस्या हो सकती है। और कुछ व्यक्तियों में emitus 4 tablet की वजह से डायरिया यानी दस्त होने की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि emitus 4 tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। emitus 4 tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर emitus 4 tablet को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं। emitus 4 tablet को मुंह में लेने के बाद emitus 4 tablet अपने आप घुल जाती है, इसलिए emitus 4 tablet को बिना पानी पिए भी लिया जा सकता है। emitus 4 tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको emitus 4 tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि emitus 4 tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को emitus 4 tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट जैसे ऑनडेंसेट्रॉन आदि से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को emitus 4 tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वैसे emitus 4 tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है। प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर emitus 4 tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब emitus 4 tablet का देना बहुत ही ज़रूरी हो। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए emitus 4 tablet उल्टी को रोकने के लिए व ठीक करने के लिए एक फर्स्ट लाइन ऑप्शन नहीं है। प्रेग्नेंट महिलाओं में उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदि समस्याओं को ठीक करने के लिए डॉक्टर डोक्सिलामाइन और पायरिडोक्सिन टैबलेट को कॉम्बिनेशन में लेने की सलाह दे सकता है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए emitus 4 tablet का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को emitus 4 tablet को लेने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका emitus 4 tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।